नमस्ते सर।
जी हाँ जी, कहिए।
आवाज आ रही है मेरी? सर आपने अभी बताया कि एक स्वार्थ वो होता है जो मतलब बहुत ही सुपरफिशियल हो, मतलब एक स्वार्थ स्वार्थ वो होता है जो बहुत ही मतलब सुपरफिशियल टाइप का हो, ठीक है।
एक क्या स्वार्थ?
और एक स्वार्थ आपने बताया कि गहरा होता है जो कि बन जाता है Paramaarth, ठीक है। तो सर हम अपना स्वार्थ ये गेज कैसे करें, मतलब ये जाने कैसे कि मतलब वो गहरा है या मतलब एकमात्र सुपरफिशियल और सिर्फ एक मतलब साधारण सा जैसे किसी का भी हो सकता है। जैसे सर मतलब आयन रैंड ने भी ये इसी चीज को मतलब फाउंटेन हेड में।
ठीक ठीक ठीक, प्रश्न समझ गया।
हाँ।
बहुत सीधा सा है, स्वार्थ और कामना एक ही चीज़ के नाम है, ठीक है ना। तो कामना जब आ रही हो तो अपने आप से साफ साफ पूछो बहुत ईमानदारी से कि कामना कहाँ से आ रही है। ना समझ में आए कहाँ से आ रही है तो ये देख लो कि क्या करवाना चाह रही है। कामना का स्रोत नहीं अक्सर पकड़ में आता, तो बस ये देख लो कि क्या हो जाए तो ये कामना तृप्ति मानेगी। ये भी ना समझ में आ रहा हो तो क्या हो जाए तो ये कामना बड़ा अफसोस मानेगी, क्या हो जाए तो ये कामना बड़ा अफसोस मानेगी। चलो मैं उदाहरण देता हूँ। <clears throat> घर में गीता पाठ हुआ, घर में गीता पाठ हुआ, गीता पाठ हुआ और आपने उसमें बड़ा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, और उसके बाद अब लड्डू वितरण का कार्यक्रम बना कि भाई लड्डू बांटे जाएंगे, और वो भी आपने ही ये योजना दी सबको कि अब ये हुआ है तो गीता यज्ञ के समापन पर सबको मोहल्ले को लड्डू दिए जाएं, ठीक है। फिर आपने ही कहा कि ये लड्डू जो है मैं ही बांटूंगा, कम से कम पाँच सात घरों में तो मैं ही देने जाऊंगा। आप गए, आपने एक घर में लड्डू दिया, दूसरे घर में दिया, आप तीसरे घर में गए और वहाँ भी आपने लड्डू दिया और वहाँ से आप वापस आ गए। बाकी तीन घरों में आपने लड्डू दिया ही नहीं, वापस आ गए और आपका मन बड़ा क्षुब्ध है, एकदम खिन्न होकर बैठ गए हैं, एकदम निराश, और कोई पूछ रहा है तो बता भी नहीं रहे कि मन इतना क्यों तुम्हारा खराब हो गया, बता भी नहीं रहे।
आपके अनुसार आप Paramaarth का काम करने निकले थे, आपने गीता कराई और आप गीता के लड्डू सब में बांटने निकले थे, आप किसी से एक रुपया नहीं ले रहे थे। पहली बात तो गीता की बात है, गीता ही पारमार्थिक। दूसरे, आप लड्डू सबको दे रहे हैं बिना किसी स्वार्थ के, मुफ्त में दे रहे हैं, तो वो बात भी निस्वार्थ हो गई बिल्कुल। लेकिन तीसरे घर में गए और उसके बाद एकदम आकर के धड़ाम से अपने घर में कुर्सी पे गिर गए और किसी से कोई बात नहीं कर रहे और मन बड़ा आपका खिन्न है। फिर कोई दोस्त आया, आपने उसने पूछा क्या है, बता नहीं रहे। उसने कहा कोई सोचो तो क्या हुआ है, आपको भी नहीं पता क्या हुआ है। फिर आपको पता, आपने कहा कि यार वो वहाँ अट्ठारह नंबर में गया था, वहाँ लड्डू लेने आंटी आ गई। तो उसने कहा तो आप तो लड्डू देने गए थे, सब घरों में दे रहे थे। तो आप बोले मुझे कुछ पता नहीं, लेकिन जैसे ही मैंने आंटी को देखा मेरा मन बड़ा ख़राब हो गया, मैं वापस आ गया। तो आपका दोस्त वो थोड़ा सा घुस रहा है, वो चेला फ्राइड का साइको एनालिसिस करने लग गया। वो बोला क्या था, क्या क्या हो जाता तो इतना मन ख़राब ना होता। तो आप थोड़ा अपने अंदर गोता मारे, वो बोले कामिनी आती ना अगर लड्डू लेने तो सब ठीक रहता। ये पूरा आपका गीता का कार्यक्रम सिर्फ इसलिए था ताकि इस बहाने आपको कामिनी के दर्शन हो जाएं। और ये प्रमाणित कैसे हो रहा है? क्योंकि एक वही काम नहीं हुआ तो देखो आप कितने ज्यादा खिन्न हो गए। ऐसे पकड़ा जाता है स्वार्थ अपना। क्या ना हो तो मुझे बहुत बुरा लगेगा, मैं जो कुछ भी कर रहा हूं इसमें क्या ना हो तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। इस पूरी प्रक्रिया में बस ये चीज़ नहीं, आपने घंटी बजाई थी, आपको खुद नहीं पता था, पर भीतर ही भीतर कामना उबल रही थी कि अब दरवाज़ा कौन खोलेगा, कामिनी। और कामिनी को लड्डू देने के बहाने बातें कर लेंगे, और गीता का प्रसंग है तो कोई आपत्ति भी नहीं करेगा, और कामिनी को बुलाऊंगा, बाहर बोलूंगा आओ योग करते हैं निष्काम। और अट्ठारह अध्याय हैं तो कम से कम अठारह मिनट तो लगेगा, किसी को कुछ नहीं पता लगेगा, हमें भी नहीं पता लगेगा, कामिनी को भी नहीं पता लगेगा, और बढ़िया योग हो जाएगा। दुनिया की नज़रों को तो छोड़ दो, हमारी नज़रों को भी नहीं पता लगेगा कि हमने क्या पका दिया। तो आप क्या चाह रहे हो, ये आप इसी बात से पकड़ लेना कि क्या न होने पे आप बड़े उदास हो जाओगे, क्या न होने पर आप बहुत उदास हो जाते हो, इससे जान लेना कि क्या चाह रहे हो। क्योंकि हम क्या चाह रहे हैं ये मानने की हम अपने आप को इजाज़त देते नहीं ना। ये साहब जब लड्डू बांटने निकले थे उस वक्त किसी ने बोला होता है हैं कामनी के लिए जा रहा है ना, तो ये अपनी राइटफुल इंडिग्नेशन में उसको कितनी गालियां देते, कहते तेरी आंखों में वासना भरी हुई है, मैं धार्मिक काम के लिए निकल रहा हूं और तू मुझ पर क्या आरोप लगा रहा है कि मैं कामिनी की तरफ जा रहा हूं, जबकि मैं जा किस लिए रहा हूं, मैं कृष्ण की गीता के प्रचार प्रसार के लिए जा रहा हूं।
उस वक्त आपसे कोई बोलता है कि आप में कामिनी की इच्छा है तो आप मानते नहीं, तो अपने आप को पकड़ने के लिए बस ये देख लो कि क्या ना होने पर उदासी छा जाती है। सब लोग यही पकड़िएगा आज, क्या ना हो तो बहुत बड़ा बुरा लगता है, बस उससे पकड़ में आ जाता है कि क्या चाह रहे थे, जो कुछ भी कर रहे थे वो किस उद्देश्य से कर रहे थे। हम बड़े रुस्तम लोग होते हैं ना, हम अपने उद्देश्य को कई बार खुद से ही छुपा जाते हैं। हम अपने आप को दिखाते हैं मंदिर की ओर जा रहे हैं, और मंदिर जा किस लिए रहे होते हैं वो हमें भी नहीं पता होता, क्योंकि हमने खुद को भी जानने की अनुमति नहीं दी होती। समझ में आ रही बात ये? कुल मिलाकर आत्मज्ञान, आत्मज्ञान यही होता है, भीतर क्या सिस्टम चल रहा है उसको पकड़ लेना। हम्म, हमें अपने भीतर के ही सिस्टम का कुछ पता नहीं होता, और कोई बताए तो हमें बड़ा बुरा लगता है, कहते हैं इतना गंदा थोड़ी है हमारा सिस्टम। ना ना ना, तुम हम पर झूठा इल्ज़ाम रख रहे हो, ऐसा थोड़ी है। कुछ बोलना चाह रहे हैं।
सर हाँ सर। तो जैसे मान लीजिए कामनी के अलावा और किसी के अला- मतलब और किसी को भी नहीं दे पाए और तब बुरा लग रहा है, जैसे मान लीजिए।
अरे तो जो भी है वही कामिनी है ना। कामिनी माने कोई महिला थोड़ी होता है। तुम्हारा लड्डू, रसगुल्ला, गाड़ी, बंगला जो है वही कामिनी है। कामिनी कोई ज़रूरी थोड़ी है कि मनुष्य की देह वाला ही कोई हो। कुत्ता भी कामिनी हो सकता है, कुत्ता भी कामिनी हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता?
सर मतलब लेकिन अल्ट्रुइस्टिक रीजन की वजह से अगर बुरा लग रहा हो कि मतलब नहीं दे पाए, नहीं पहुंचा पाए उन तक।
अगर मगर कुछ नहीं होता, देख लेना कि अल्ट्रुइस्टिक है कि क्या है। अगर क्या होता है, अल्ट्रुइज्म में ही तो देने गए थे लड्डू, और अल्ट्रुइज्म ही था तो आंटी को लड्डू दे दिए तो अल्ट्रुइज्म तो तब भी रहा, अल्ट्रुइज्म तो नहीं टूट गया। अल्ट्रुइज्म माने क्या? निस्वार्थता, करुणा। आंटी ने भी अगर लड्डू का डब्बा ले लिया तो बुरा तो नहीं लगना चाहिए था ना। मामला अभी भी निस्वार्थ है। कामनी लेती तो भी निस्वार्थ होता, पर कामिनी ने नहीं लिया तो कितना बुरा लगा। माने बात न गीता की थी, न लड्डू की थी, न प्रसाद की थी, न प्रचार की थी, बात तो ये थी कि कामिनी का हाथ छूने को मिलेगा इस बहाने। कौन तो एक दिन किसी में इसमें था, संसरिता में था, बोला था कि हम छोटे थे तो मैथ्स का टीचर बदल गया तो अटेंडेंस एकदम बढ़ गई। उनमें सब में क्या गणित के लिए प्रेम जागृत हो गया था?
हम्म, पर सब भाग भाग के ये नहीं, गणित ही नहीं करना, ट्यूशन भी करेंगे अब। वो भी कर रहे हैं जिनके पास गणित है ही नहीं, वो भी ट्यूशन करने पहुंच गए। हम भी पढ़ेंगे। आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि समझते सब हो। हम्म, तो जहाँ जटिलता ना हो वहाँ जटिलता मत रखो, बात नीयत की है, बात समझ की नहीं है। नीयत साफ रखिए, सब समझ में आएगा। नहीं तो वही फिर गा दो भाई, काम भरा हो आंख में सच नजर नहीं आता है। हाँ, तो इतना सामने हो ऐसे सच ये रखा हुआ है तो भी नहीं दिखाई पड़ेगा अगर आंखों में कामना भरी हुई है तो।
जी आचार्य जी।
जी।
आग दहके पर धुएं से प्रकाश ढक जाता है। काम भरा जब आंख में सच नजर नहीं आता है। आग दहके पर धुएं से प्रकाश ढक जाता है। काम भरा जब आंख में सच नजर नहीं आता है। देखते हो काम से ना जान कुछ भी पाओगे। ध्यान दो संयम करो तो सत्व मुक्ति पाओगे। देखते हो काम से ना जान कुछ भी पाओगे। ध्यान दो संयम करो तो सत्व मुक्ति पाओगे।